मैंने अब तक सबसे बड़ा सबक ये सीखा है कि हम जो सोचते हैं वे बेहत महत्वपूर्ण होता है अगर मैं ये जान पाऊं कि आप क्या सोचते हैं तो मैं ये भी जान जाओंगा कि आप क्या है हमारे विचारों के कारण ही हम वैसे बनते हैं जैसे हम हैं हमारा मानसिक नज्रिया ही वे अग्यात शक्ती है जो किस्मत बनाती या बिगाड़ती है इमार्शन ने कहा था मनुश्या वही होता है जो दिन बर सोचता रहता है आपके और हमारी सबसे बड़ी समस्या है शायद एक लौती समस्या सही विजार जुना अगर हम ऐसा ना करें तो हमें अपनी समस्या को सुलजाने की राह पर आगे निकल सकते हैं रोमन्स अमराज्या पर शासन करने वाले महान राशनिक मार्क्स और लियस ने आठ शब्दों में इस बात को समझाया था आठ शब्द जो आपकी किसमत बना सकते हैं हमारे विचारों से ही हमारी सिंद्गी बनती है अगर हमारे विचार सुक्त होंगे तो हम सुकी होंगे अगर हमारे विचार दुक्त होंगे तो हम दुकी होंगे अगर हमारे विचार में डर के विचार होंगी तो हम डर ही रहेंगे अगर हमें हमारे विचार बिमार होंगी तो हम बिमार ही रहेंगे अगर हम असफलता के बारे में सोचेंगे तो हम निश्चित रूप से असफल हो जाएंगे द्रिष्टियन मिल्टन ने लगवक 300 साल पहले ये बात लिकी थी मास्टिशत का अपना एक लिष्चित स्थान होता है और ये अपने आप में नर्ग को स्वर्ग में बदल सकता है और स्वर्ग को नर्ग में